Hi good evening guys, आवाज़ जा रही है सब लोगों को मेरी?
हाँ सर, आ रही है।
गुड इवनिंग सर, आ रही है।
Good evening. Okay, मैंने अभी अपना स्क्रीन शेयर किया, एक बार आप लोग कंफर्म करो स्क्रीन शेयर हो रहा है क्या सब लोगों का मेरा?
हो रहा है सर।
हाँ सर, हो रहा है।
ठीक है, अभी मैं आप लोगों को म्यूट कर रहा हूँ ताकि बैकग्राउंड से कोई भी डिस्टर्बेंस वगैरह ना हो। देखो, ये सेशन को रखने का मेन मोटिव क्या है ना कि बहुत सारे डाउट्स थे algo से रिलेटेड कि सर एग्जैक्टली algo क्या है, किस तरीके से वर्क करता है, लॉजिक क्या है, क्या रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, क्या इसका टोटल रिजल्ट है, वो सारी चीज़ों के बारे में भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और आप लोगों के भी इससे रिलेटेड जो भी मन में डाउट्स है उसको आप लोग पूछेगा तो उसको भी मैं यहाँ पे अभी आप लोगों को क्लियर करूँगा कि एग्जैक्टली algo है क्या, किस तरीके से वर्क करता है। तो इसके बारे में एक पास्ट में भी मैंने आप लोगों को बताया था कि एग्जैक्टली ये किस तरीके से काम करता है, और अभी मैं आप लोगों को ये चीज़ें वापस से बता देता हूँ कि यहाँ पे इसका क्या मेन रिजल्ट है और इसको बनवाना क्यों मैं बनवाया, इसके पीछे क्या रीज़न था, मैं क्या क्या सोचा, मेरे दिमाग में कहाँ से ये सब आइडिया आया, वो सारी चीज़ें मैं भी आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो देखो, आप लोगों को मैं अप्रॉक्स इतने दिनों से सिर्फ लाइव क्लासेस दे रहा था जहाँ पे मैं आप लोगों को सिखाता था फिबोनाची के बारे में कि एग्जैक्टली फिबोनाची क्या होता है और किस तरीके से वर्क करता है। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, मैं इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ जब फिबोनाची के बारे में सिखाता हूँ, वो इसके पीछे रीज़न क्या है ना कि फिबोनाची एक नेचुरल चीज़ है, वो किसी का बनाया हुआ कोई भी चीज़ें नहीं है, वो क्या एक नेचुरल चीज़ है। नेचुरल मतलब क्या होता है कि उसका रूल क्या है, मार्केट में एक इम्पल्स आता है, फिर मार्केट में एक रिट्रेसमेंट आता है। तो जो impulse retracement impulse retracement market में चलता है, ये मार्केट का नेचर है। मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन में ऊपर नहीं जाता, कभी भी मार्केट एक डायरेक्शन में नीचे नहीं आता। मार्केट का क्या है, एक प्रॉपर नेचर है जिसको मार्केट हमेशा फॉलो करता है और मैक्सिमम टाइम इसको फॉलो करता है। कभी भी इस तरीके से ऊपर नहीं जाएगा, कभी भी इस तरीके से नीचे नहीं आएगा। मार्केट में क्या होता है, मार्केट का ये नेचर ही नहीं है एक बार में ऊपर जाना या एक बार में नीचे आना। मार्केट का नेचर क्या है, ये उसका एक इम्पल्स आया, फिर मार्केट का एक रिट्रेसमेंट आएगा, फिर मार्केट में एक नया इम्पल्स बनेगा, फिर एक न्यू रिट्रेसमेंट आएगा। तो मार्केट में क्या होता है, ये इम्पल्स रिट्रेसमेंट इम्पल्स रिट्रेसमेंट, यही स्ट्रक्चर मार्केट में फॉलो होता है। ठीक है, तो ये मार्केट का क्या है एग्जैक्ट, ये मार्केट का रियल नेचर है। तो ये ना पहले कभी चेंज हुआ, ये ना अभी चेंज हो रहा है और ना आने वाले टाइम में ये कभी चेंज होगा। ठीक है, तो ये जब चेंज नहीं होगा तो इसको ही हम लोग पकड़ के क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे। मतलब इम्पल्स के बाद जो रिट्रेसमेंट आएगा पता लगाएंगे कि ये रिट्रेसमेंट कहाँ तक आ सकता है और वहाँ से हम एक सिंपल सा रिवर्सल ट्रेड प्लान करेंगे।
ठीक है। अभी देखो जब आप इसका रियल चार्ट भी देखोगे, अब ये सिर्फ banknifty का चार्ट मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, जरूरी नहीं कि आप सिर्फ banknifty देखो, आप कोई भी XYZ chart खोलो, वो कभी भी इस तरीके से नीचे नहीं आएगा, इस तरीके से वो ऊपर नहीं जाएगा। उसका क्या स्ट्रक्चर होता है, ये जैसे कि एक इम्पल्स आया, इसका एक रिट्रेसमेंट आया, फिर एक इम्पल्स आया, फिर एक रिट्रेसमेंट आया, फिर एक इम्पल्स आया, फिर एक रिट्रेसमेंट आया। तो मार्केट में क्या हो रहा है, ये impulse retracement impulse retracement continuously चलता रहता है और हमेशा ये चलता रहेगा। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि अगर ये हमारा एक इम्पल्स आया, इसका ये एक रिट्रेसमेंट गया, तो ये रिट्रेसमेंट कितना हो सकता है, ये हमें पता करना होता है। जब हमें एक बार ये पता चल जाएगा कि ये रिट्रेसमेंट एग्जैक्टली कितना होगा, तो वहाँ से हम क्या करेंगे, रिवर्सल ट्रेड प्लान करेंगे। यही हमारा सिंपल सा Fibonacci Retracement का कॉन्सेप्ट है। अब अगर मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा रफली डिटेल में समझाऊँ तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि इसको किस तरीके से हम वर्क करते हैं। वन सेकेंड, एक मिनट दो प्लीज़। ओके, तो अभी मैंने आपको क्या बोला कि फिबोनाची क्या एक नेचुरल चीज़ है जो कंटिन्यूसली मार्केट में हमेशा इंपल्स रिट्रेसमेंट आता है और उसको मार्केट कंटिन्यूसली हमेशा फॉलो करता है। तो उसी का मैंने क्या करा, सिंपल सा ऑटोमेशन तरीका बनाया। अब वो क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, बट इसको एक बार आप लोग डिटेल में समझो क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी नहीं पता होगा इसके बारे में, तो मैं आपको बताता हूँ। मार्केट में क्या आया, ये एक सिंपल सा एक इंपल्स आया, ठीक है। तब इस इंपल्स के बाद इसका जो नीचे की तरफ रिट्रेसमेंट आएगा, ये हमें पता करना है कि ये एग्जैक्टली रिट्रेसमेंट कितना हो सकता है। तो ये हम लोगों ने सीखा था कि फिब रिट्रेसमेंट का जो यहाँ पे हमारा टूल है फिब रिट्रेसमेंट का, ये टूल को हम लगा के चेक करेंगे और इसमें एक लेवल होता है 50 से लेकर 60 के बीच का। इसके अलावा इसमें और भी बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स हो, जैसे कि 23 होते हैं, 38 होते हैं, 70 होते हैं, वो सारे लेवल्स यहाँ पे होते हैं। बट हमारे को जो यूज़ है ना वो सिर्फ और सिर्फ 50 से लेकर 60 के बीच का जो एरिया है इसी को हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो अगर ये हमारा एक इम्पल्स आया तो इसका रिट्रेसमेंट मैक्सिमम इस गोल्डन जोन तक हो सकता है और इस गोल्डन जोन के अंदर होने के बाद फिर यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी होती है। तो जैसे ही मार्केट इस गोल्डन जोन के अंदर एंटर करेगा ना, यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, कॉल को बाई करेंगे, या फिर अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो यहाँ पे आप पुट को बेचोगे। इस तरीके से आप अपना ट्रेड प्लान करते हो। तो अभी हम लोग क्या कर रहे थे, इसको हम लोग मैनुअली ट्रेड्स करते थे। जैसे कि ये मार्केट में क्या आया, एक इम्पल्स आया, अगर यहाँ पे मार्केट कंटिन्यूसली चल रहा है अगर इस जगह पे, तो हम यहाँ पे फिबोनाची लगाकर इस लेवल को मार्क करके रखते थे। इस लेवल को हमने मार्क करके छोड़ दिया कि ये एक गोल्डन जोन है, और मार्केट जैसे इस गोल्डन जोन के अंदर आता था तो हम यहाँ पे क्या करते थे, अपने डीमेट अकाउंट में मैनुअली सर्च करके जो भी हमको स्ट्राइक प्राइस का 48,800, 700, 600, 49,000 का जो भी आपको बाई करना है वो यहाँ पे आप सर्च करते थे और उसका कॉल ऑप्शन आप यहाँ पे बाई करते थे अपने डीमेट अकाउंट में और सर्च करके मैनुअली। बट अभी मैंने क्या किया है कि लॉजिक हमारा यही रहेगा, गोल्डन जोन का ही हमारा लॉजिक रहेगा, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। बट यहाँ पे क्या हो कि जैसे मार्केट में कोई 200-300 पॉइंट का इंपल्स आया, उसके बाद मार्केट में एक रिट्रेसमेंट आएगा और मार्केट जैसे इस गोल्डन जोन के अंदर इंटर करेगा, यहाँ पे हमारे डीमेट अकाउंट में ऑटोमेटिक कॉल ऑप्शन बाई हो जाएगा। 100 पॉइंट, 200 पॉइंट, 300 पॉइंट, जो भी हम अपने हिसाब से यहाँ पे सेट करे रखेंगे उसको, वो हमारे डीमेट में यहाँ पे ऑटोमेटिक बाई होगा। और मान लो 400 रुपये का प्रीमियम हो, 500 रुपये का प्रीमियम हो, जितने रुपये का भी वो प्रीमियम होगा वो यहाँ पे बाई हो जाएगा ऑटोमेटिक। और उसके बाद उसमें स्टॉप लॉस भी ऑटोमेटिक लगेगा। अगर मान लो 400 रुपये पे बाई हुआ और हमारा 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस है तो उसमें 360 का स्टॉप लॉस ऑटोमेटिक लग जाएगा, हमारे को मैनुअली स्टॉप लॉस भी नहीं लगाना है। अब अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स ना होकर मार्केट नीचे ही चला जाता है तो यहाँ पे हमारे डीमेट अकाउंट से वो पोजीशन ऑटोमेटिक एग्जिट हो जाएगा, स्टॉप लॉस कट हो जाएगा, हमारे को यहाँ पे मैनुअली कुछ भी नहीं करना। अब अगर हमने यहाँ पे 400 रुपये पे बाई किया, उसका टारगेट है 460 का प्रीमियम में, तो हम क्या करेंगे, अब जैसे ये प्रीमियम का प्राइस 400 से 460 पे जाएगा, हमारे डीमेट अकाउंट में ऑटोमेटिक प्रॉफिट भी बुक हो जाएगा। यहाँ पे हमें यह भी नहीं करना कि हमें डीमेट अकाउंट में मैनुअली प्रॉफिट बुक करना है। आप कर तो सकते हो, बट वो आप मैनुअली क्यों करना है, जब हमारा जो टारगेट है वो हमने ऑलरेडी सेट कर रखा है, तो टारगेट पे जब वो जाएगा तो वो हमारा ऑटोमेटिक टारगेट पे एग्जिट भी कर देगा। ये लॉजिक हमारा गोल्डन जोन का रहेगा और इसको हमने algo में कन्वर्ट करा। तो यहाँ पे क्या होता है कि सारी चीज़ें ऑटोमेटिक होगी। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास टाइम नहीं है ट्रेड करने का, वो दिन भर ऑफिस में रहते हैं या काम करते हैं, ये उनके लिए बेस्ट चीज़ है। और या वैसे लोग हैं जो वो रिस्क को मैनेज नहीं कर पाते हैं, स्टॉप लॉस को बड़ा कर लेते हैं, प्रॉफिट नहीं ले पाते हैं, तो यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ यही algo है जो आपको हेल्प कर सकता है। वो किस तरीके से हेल्प करेगा कि आपने इसको क्या करा, ट्रेडिंग व्यू का जो भी है इसको आपने क्या करा, अपने डीमेट अकाउंट से कनेक्ट करा ब्रिज के थ्रू, वो आपका डीमेट अकाउंट कनेक्ट हो गया। अब जैसे आपका डीमेट अकाउंट कनेक्ट हो गया, जैसे यहाँ पे बाई एंड सेलिंग का सिग्नल स्टार्ट होगा, अगर यहाँ पे बाई का सिग्नल देगा तो हमारे डीमेट अकाउंट में ऑटोमेटिक कॉल ऑप्शन बाई हो जाएगा। ठीक है, कॉल ऑप्शन बाई हुआ, उसमें स्टॉप लॉस भी लगेगा और उसमें टारगेट भी लगेगा। लास्ट फ्राइडे के दिन इस पर मैंने ट्रेड्स भी किए थे, थर्सडे के दिन भी ट्रेड्स किए थे, उसका भी मैंने आप लोगों को प्रॉफिट का, ऑर्डर हिस्ट्री का, सबका आपको मैंने स्क्रीनशॉट देखा और उसका प्रॉपर मैंने वीडियो बनाकर भी यूट्यूब पे डाला, तो आप उसको भी जाकर देख सकते हो। तो अभी क्या है कि ये 4-5 महीने इसको बनाई हुए नहीं, अभी इसको 1 वीक ही हुए हैं, मतलब इस पर काम तो मैं काफ़ी टाइम से कर रहा था, बट रेडी अभी ये 1 वीक पहले हुआ है। इसमें कुछ दिक्कत थी, उसको भी मैंने सुधारा, उसको भी परफेक्ट किया। और अब ये क्या है कि कुछ लोगों ने इसको ऑलरेडी ले लिया है, बाकी जिनको लेना है उनको भी मैं दे दूंगा। बट अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी कि ये किस तरीके से काम करता है। अब जहाँ पे भी ये सिग्नल दे रहा है ना, वहाँ पे एग्जैक्टली क्यों दे रहा है, आप उस लॉजिक को समझो। अगर मार्केट में ये एक इंपल्स आया, ये एक रिट्रेसमेंट आया, तो यहाँ पे मार्केट का सिग्नल देना, ये जो जोन बन रहा है ना, ये ऑटोमेटिक गोल्डन जोन क्रिएट कर रहा है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं ना, कोई भी चीज़ें मैनुअली नहीं कर रहे हैं, बस ये जो हमारा लॉजिक है बस आपके सामने मैं उसको लगा कर दिखाता हूँ। अगर मार्केट ने इस इंपल्स को कंसिडर किया है तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ एक इंपॉर्टेंट चीज़। देखो ये जो जोन बना कहाँ पे बना, ये 0.6 का लेवल है, ये 0.5 का लेवल है। मार्केट इस जोन के अंदर इंटर करा, यहाँ से फॉल किया, बट ये सिग्नल वहीं पे लेगा जहाँ पे ये गोल्डन जोन को ट्रिगर करा। यहाँ पे इसने सेल का सिग्नल दे दिया। यहाँ पे एग्जैक्टली 12:33 पे हमारे डीमैट अकाउंट में उस दिन पुट ऑप्शन बाई भी हुआ था, जिसका मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी डाला था। और यहाँ पर से वो मार्केट 1:28-27 पे इस कैंडल पे यहाँ पे उसने अपना प्रॉफिट भी बुक कर लिया था, क्योंकि उसका टारगेट रीच हो गया था जो हमने वहाँ पे डीमेट में सेट कर रखा था। ठीक है, तो इस तरीके से ये काम करता है। अभी देखो यहाँ पे मार्केट सेल का सिग्नल दिया और यहाँ से डायरेक्टली फॉल किया, यहाँ से जैसे सिग्नल किया यहाँ पे डीमेट अकाउंट में भी बाई हुआ था, उसका भी मैंने आपको भेजा था। और यहाँ से अगेन मार्केट नीचे की तरफ फॉल किया, यहाँ पे हमारा प्रॉफिट भी बुक हो गया था। एक ट्रेड में हमारे को लॉस भी हुआ था, कौन वाले ट्रेड में, ये वाला ट्रेड में। अगर ये हमारा एक इंपल्स है, इसका एक रिट्रेसमेंट है, इस गोल्डन जोन के अंदर एंटर किया, यहाँ पे हमारा बाई तो हो गया था, बट यहाँ से मार्केट रिवर्स किया तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस गया था। बट स्टिल हम लोग लास्ट में क्या थे, ओवरऑल प्रॉफिट में ही थे। क्यों? क्योंकि मार्केट में एक ये वाला ट्रेड हमारा सक्सेसफुल हुआ था, ये ट्रेड अनसक्सेसफुल था, ये ट्रेड सक्सेसफुल हुआ था, और इसके बाद एक और जो ट्रेड बना वो भी हमारा यहाँ पे क्या था, वो भी ट्रेड यहाँ पे सक्सेसफुल रहा, क्योंकि यहाँ से भी मार्केट फॉल कर गया था। ठीक है, तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा algo डिजाइन किया गया, जहाँ पे पूरी चीज़ें ऑलरेडी सिस्टम में सेट है और उस सिस्टम में हमको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, बस अपने डीमैट अकाउंट को ट्रेडिंग व्यू से कनेक्ट कर देना ना। मॉर्निंग में आपको कुछ भी, आप सोए रहोगे, आपका फ़ोन कहीं भी रहे, कोई मतलब नहीं है, स्टिल आपके डीमैट अकाउंट में ट्रेड चलता रहेगा। जैसे ट्रेडिंग व्यू में हमारा सिग्नल आता रहेगा वैसे वो हमारे डीमैट अकाउंट में भी ट्रांसफ़र करता रहेगा, एग्जैक्टली रियल टाइम पे करेगा। ठीक है, तो इस तरीके का मैंने इसको अभी डिजाइन करवाया है। I hope अभी आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से समझ में आया होगा। देखो कभी कभी स्टॉप लॉस भी हिट करेगा, कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस हिट करेंगे, बट हमारे को रिजल्ट तब मिलेगा ना जब हम इसको पूरे महीने at the end of the month तक लगातार यूज़ करेंगे तब। और देखो यहाँ पे बड़े लॉसेस का चांसेस नहीं है, सबसे बड़ा यहाँ पे बेनिफिट ये है, बड़े लॉसेस का यहाँ पे चांसेस नहीं है। क्यों पता है? क्योंकि बड़े लॉसेस कब होते हैं आप खुद सोचो, बड़े लॉसेस तब होते हैं जब हम स्टॉप लॉस को नहीं लगाते हैं। जब हम स्टॉप लॉस लगा रहे हैं उसको काट देते हैं, पोजीशन को होल्ड करते हैं, होप करते हैं, बट algo को इमोशन से कोई मतलब ही नहीं है, ये पूरा का पूरा ऑटोमेटिक है, इसको नंबर से मतलब है बस। अगर यहाँ पे कोई भी प्रीमियम इसने 400 रुपये पे बाई किया है तो इसका टारगेट होगा 480 रुपये का और स्टॉप लॉस होगा यहाँ पे 360 रुपये का। अब इसमें दो ही चीज़ होगा, या तो ये प्रीमियम यहाँ से रिवर्स होकर 480 को टच करके हमारा टारगेट पे इसको एग्जिट करेगा, और या नहीं तो अगर रिवर्स नहीं होता नीचे आता तो 360 पे ये ऑटोमेटिक एग्जिट कर देगा। यहाँ पे ये आपके इमोशंस को देखेगा ही नहीं कि यार मेरे को तो 40 पॉइंट का लॉस हो रहा है, मैं पोजीशन को होल्ड कर दूं पोजीशन काट दूँ। algo को ये सब समझ ही नहीं है, वो सीधा का सीधा पोजीशन काटेगा हमारा। और ऐसा रियल में हुआ है, ऐसा रियल में हुआ, मैं आपको बोल रहा हूँ। डीमैट अकाउंट में जब जब मेरा स्टॉप लॉस हुआ पोजीशन डायरेक्ट कट गया वहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं, मेरे को बहुत खुशी होती है वो चीज़ें देख करके जो मैंने बनवाया वो एग्जैक्टली परफेक्ट। मेरा इंटेंशन ये नहीं कि यहाँ से लाखों करोड़ों का प्रॉफिट कमाना, मेरा इंटेंशन है कि जो चीज़ें मैंने बनवाया उसकी एग्जीक्यूशन सही से हो रही है या नहीं हो रही है। एग्जीक्यूशन इंपॉर्टेंट है, अगर एग्जीक्यूशन परफेक्ट है तो at the end of the month कुछ ना कुछ रिजल्ट मिल ही जाएगा। अब वो लॉस हो प्रॉफिट हो उसकी गारंटी किसी को भी नहीं लेनी होती, वो कोई ले भी नहीं सकता है, क्योंकि मार्केट है, मार्केट किसी से भी बड़ा कोई नहीं हो सकता। तो यहाँ पे जो इसको बनाने का मेन मोटिव था वो क्या था, थोड़ा सा आसानी करना मार्केट को। अब इससे आसानी क्या हुआ, पहला साइकोलॉजी का टेंशन खत्म। बेनिफिट बताता हूँ, पहला साइकोलॉजी का टेंशन खत्म हो गया कि यहाँ पे हमारा साइकोलॉजी का पूरा का पूरा गेम ओवर, हमें अब मतलब ही नहीं है, क्योंकि algo है वो नंबर्स पे डिपेंडेंट होगा। तो अगर हमने नंबर्स सही से यहाँ पे डाला तो वो थोड़ा सही काम करेगा। दूसरा, हम यहाँ पे पूरा 24/7 स्क्रीन पे नहीं बैठे रहेंगे। अब अगर ट्रेड आएगा ऑटोमेटिक बाई हो रहा, टारगेट मिला ऑटोमेटिक एग्जिट हो जाएगा, स्टॉप लॉस मिलेगा ऑटोमेटिक एग्जिट हो जाएगा। हमारी कैपेसिटी है कि मेरे को दिन में 3 ही ट्रेड करना है, आप वो भी सिस्टम में सेट कर सकते हो कि मुझे दिन में 3 ही ट्रेड करना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं मेरे को जो है ना 500 का प्रॉफिट हो गया, सिस्टम क्लोज हो जाना चाहिए, वो भी पॉसिबल है। अगर आप बोलते हो कि मेरे को अगर 500 रुपये का लॉस हो गया तो उसके बाद हमारा कोई भी अगला ट्रेड ना बने, ये भी पॉसिबल है। स्टॉप लॉस लगाना वो भी पॉसिबल है, टारगेट लगाना वो भी पॉसिबल है। अगर आप इसको निफ्टी पे लगाना चाहते हो वो भी पॉसिबल है, सेंसेक्स पे, फिन निफ्टी पे, जहाँ पे भी आपकी मर्जी है वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अब वेडनेसडे के दिन देखो एक भी ट्रेड नहीं बने थे, लेकिन लास्ट में ये जो हमारा गोल्डन जोन ऑटोमेटिक यहाँ पे ये बनाया हुआ था, जैसे ही गोल्डन जोन के अंदर मार्केट ट्रिगर किया, क्या मैनुअली ये वाला ट्रेड को करना पॉसिबल था? अब देखो अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये जो जोन बना कैसे बना। यहाँ पे मैं फिबोनाची लगाता हूँ, मैंने हाई एंड लो को कंसिडर करके लगाया। अब यहाँ पे देखो 0.5 का लेवल, 0.6 का लेवल, और एग्जैक्टली इसी जोन को ये कंसिडर किया ना, ये जो हमको जोन दिख रहा है एग्जैक्टली वही जोन है। अब मैं अगर फिबोनाची को नहीं भी लगाऊँ मैनुअली तो ये ऑटोमेटिक पहले से हमारे को फाइंड करके दे रहा है ना कि कहाँ पे से हमारे को बाई करना है। तो जैसे मार्केट इस जोन को यहाँ पे ट्रिगर किया, मार्केट ने यहाँ पे बाई का सिग्नल दे दिया। अब जैसे यहाँ पे बाई हुआ, दो ही कैंडल में 100 पॉइंट मार्केट यहाँ से मूव कर गया था। एग्जैक्टली ये वाला ट्रेड भी हमारे डीमैट अकाउंट में ट्रिगर किया था, जिसका स्क्रीनशॉट भी मैंने आप लोगों को ग्रुप में भेजा था, और प्रॉपर इसका वीडियो बनाकर मैंने इसी दिन वेडनेसडे के दिन ही रात में 1:30 बजे वीडियो बनाकर ये वाला डाला था कि आप जाकर देख सकते हो। वहाँ पर मैंने आपको पूरा ट्रेड का लॉजिक समझाया था, उसमें क्या प्रॉफिट हुआ था वो भी मैंने आपको वहाँ पर दिखाया था। तो इस तरीके का ये algo डिजाइन है। इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ आप पूछ लीजिए, उसको भी मैं यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करूँगा। बाकी जिसने लिया है वो भी यूज़ कर रहे हैं, वो भी अपना फीडबैक वगैरह ग्रुप में डालते रहते हैं, तो आपने वो भी चीज़ देखा होगा। क्लियर हुआ सब लोगों को? इससे रिलेटेड अगर किन्हीं का कोई डाउट है तो प्लीज़ पूछिए।
सर मेरा ये है कि अगर मार्केट साइडवेज हो तो प्रीमियम तो मतलब मान लीजिए 50 पॉइंट का टारगेट वो एसएल हमारा हिट नहीं कर रहा है ना टारगेट हिट कर रहा है, वो उसी के बीच में झूला झूल रहा है और प्रीमियम डिके हो रहा है। तो इसमें ये चांसेस भी है कि थोड़ा तगड़ा लॉस हो सकता है।
तगड़ा लॉसेस कैसे होगा? अब मार्केट में प्रीमियम डीके क्या होगा, एक्सपायरी के दिन ही होगा वो जीरो। अगर मान लो वेडनेसडे को एक्सपायरी होता है, थर्सडे के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं, थर्सडे के दिन हमारा ट्रिगर कर गया, उसके बाद वो पूरा का पूरा साइड है, तो क्या उसी दिन वो जीरो हो जाएगा? नहीं होगा ना। और यहाँ पे जो हम प्रीमियम बाई कर रहे हैं ना, यहाँ पे जो हम प्रीमियम बाई कर रहे हैं वो हमेशा 200 पॉइंट इन the money का प्रीमियम बाई कर रहे हैं, ना कि आउट ऑफ the money और एट the money. जब हम 200 पॉइंट इन the money का प्रीमियम बाई करते हैं, मार्केट साइडवेज भी हो जाता है, तो हमारा प्रीमियम उतने स्पीड में डीके नहीं करेगा, उसका उतना थीटा डीके नहीं होगा जितना एट the money या आउट ऑफ the money का होगा। और अगर मार्केट इधर उधर मूव करेगा, अगर ऊपर गया तो टारगेट हिट हो जाएगा, और अगर नीचे गया तो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। दो ही चीज़ होगा, इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा। और इन the money के लेने का कॉन्सेप्ट बस यही है ना कि हमारा प्रीमियम से थोड़ा सा बचेगा। देखो ऑप्शन बायर है हम, ऑप्शन बायर में क्या होगा, प्रीमियम जाएगा ही, उसका हमें टेंशन थोड़ा सा लेना ही पड़ेगा। बट यहाँ पे एक बेनिफिट है कि या तो स्टॉप लॉस काट देगा ये तुरंत, और या नहीं तो ये तुरंत टारगेट काट देगा। और हम 200 पॉइंट इन the money का ले रहे हैं तो प्रीमियम उतना ज़्यादा डीके नहीं होगा जितना एट the money या फिर आउट ऑफ the money में होगा। क्लियर है? इसके अलावा और कोई डाउट?
लेकिन इसका एक काउंटर पार्ट ये भी है कि एक बेनिफिट हमें ये भी मिल सकता है एक्सपायरी वाले दिन कि मान लीजिए 2:30 बजे 2:45 बजे गोल्डन जोन को टच किया और एकदम से 100 पॉइंट का अगर स्पाइक मार दिया उसने, तो हमारा 100 पॉइंट में प्रीमियम काफ़ी डबल भी हो सकता है।
आप देखो ना, ये जो एक्सपायरी के दिन वेडनेसडे के दिन जैसे ट्रिगर किया, यहाँ से मार्केट कितने पॉइंट का स्पाइक मारा दो कैंडल में, दिख रहा है आपको 114 पॉइंट का। एग्जैक्टली ये दो कैंडल में 100 पॉइंट का जो मूव मारा तो प्रीमियम भी तो वहाँ पे तुरंत इंक्रीज हो गया था, तभी तो वो विद इन 2 और 3 मिनट ही टारगेट हिट कर दिया और पोजीशन को काट दिया। उसका वीडियो मैंने डाला यूट्यूब पे, आप जाकर देख सकते हो। वेडनेसडे के दिन आपने जो अभी बोला ना, एग्जैक्टली वही सिनारियो हुआ था, और एग्जैक्टली उसी सिनारियो के हिसाब से यहाँ पे हम मैनुअली ट्रेड नहीं कर सकते थे, लेकिन algo ने क्या किया, डायरेक्टली 3:03 पे एंट्री मारा और यहाँ पे इसने क्या करा, एग्जिट कर दिया 100 पॉइंट पे टारगेट लेकर। तो प्रीमियम में उस टाइम अप्रोक्स जो है ना आप 50 या 55 पॉइंट बढ़ा था, तो बढ़िया है ना। इसके अलावा और कोई डाउट?
अच्छा, इसका तो हम अपने हिसाब से सेट भी कर सकते हैं, जैसे टारगेट अगर मैं चाहूँ, मैं 110 पॉइंट का चाह रहा हूँ, वो भी कर सकता हूँ मैनुअली स्ट्रेटेजी में जाकर।
हाँ बिल्कुल कर सकते हैं ना। हाँ, स्ट्रेटेजी में जाकर आप अपने हिसाब से टारगेट चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से आप स्टॉप लॉस चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से आप फिप का रेंज चेंज कर सकते हो, आप टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो, सारी चीज़ें आप इसमें कर सकते हो। अगर आप स्विंग ट्रेडर हो, आपको थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पे फॉलो करना है, लेकिन आप ये चाहते हो कि ये जो ट्रेड हो ना ऑटोमेटिक हो, तो आप वो भी चीज़ें कर सकते हो।
तो सर सुबह डेली सुबह इसको किस तरीके से कनेक्ट करना है, हमारे पास आएगा, क्या होगा?
हाँ, उसके लिए जो है ना, उसका नहीं ना, आप इसको कैसे कनेक्ट करना है, कैसे क्या करना है, वो सब चीज़ें जो इनको लेंगे उनको तो मैं गाइड कर दूंगा ना। जैसे कि I think आपने अंकित जी है ना, आपने भी इसको लिया तो मैंने आपको बताया ना कि इसको मैं आपको प्रॉपर गाइड कर दूंगा कि कैसे इसको ऐड करना होता है, कैसे एंट्री होती है, कैसे एग्जिट करनी है। वो हमारा सेकेंडरी चीज़ है, प्राइमरी चीज़ है। बाकी जो है ना इसमें और कोई डाउट है तो उसको भी हम लोग यहाँ पे क्लियर करेंगे। जो एक बार इसको परचेज कर लिया उनको मैं सारी सेटिंग करके दूंगा ना, आप टेंशन मत लो, ठीक है। इनके अलावा और कोई किन्हीं का कोई डाउट algo से रिलेटेड, अगर उनके मन में कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ पूछिए।
सर प्रवीण बोल रहा हूँ।
बोलिए।
सर एक चीज़ बताइए सर, जैसे मॉर्निंग में तो 9:15 या 9:30 मार्केट स्टार्ट हुआ, तो मैं जो सर ऑटोमेटिक इसमें अपना इनपुट डालूंगा वो सर मार्केट के पहले, तो वो मैं कैसे समझूंगा कि यहाँ से मार्केट ठीक है, ट्रेंड पता चल जाएगा सर डे टाइम का या आवरली या 15 मिनट का चार्ट देख के एक मोटा मोटी पता चलेगा कॉल का मार्केट है या पुट का मार्केट, बड़े टाइम फ्रेम में वो फॉलो करेगा। बट सर एग्जैक्ट किस मोमेंट में 12 बजे या 11:30 बजे मैं इतने पॉइंट का लगाऊं, ये मेरे कैसे पता चलेगा? क्योंकि मैं तो पहले उसमें इनपुट डालूंगा, ये तो उसके बाद ना करेगा सर फॉलो। ये मेरे को कैसे पता चलेगा कि अभी से 100 पॉइंट ऊपर जाएगा तो यहाँ मैं बाई करूँ, फिर वहाँ सेल हो जाएगा ऑटोमेटिकली और एग्जिट हो जाएगा।
नहीं, इसको हम इस तरीके से यूज़ नहीं करेंगे और इसका सेटिंग हम डेली बेसिस पे चेंज भी नहीं करेंगे। अगर आज हमने जो सेटिंग कर दी है इसी सेटिंग के बिहाफ पे हम इसको पूरे 30 दिन यूज़ करेंगे। अगर मैंने यहाँ पे 3 मिनट के टाइम फ्रेम पे 200 पॉइंट का यहाँ पे जो सेटिंग डाल रखा हूँ, आप देखो मैं क्या करता हूँ, सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे समझ में आएगा जो इसकी एंट्री सेशन होगी वो 9 बजे से होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे 09 9:30 से हमारी एंट्री स्टार्ट होगी, ठीक है, और 3 बजे तक।
30 डेज यही रहेगा सर, 9:30 ही फॉलो करेगा फॉर 30 डेज।
हाँ, मैंने इसको बैक टेस्ट जब किया ना तो 9:30 से जो पहले ट्रेड आते हैं ना उसमें क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। मार्केट गैप अप और गैप डाउन खुलता है, ठीक है, और ये क्या करता है कि प्रीवियस डे के लो को और आज जहां आप मार्केट गैप अप खुला तो आज के हाई को कंसिडर करके बीच में गोल्डन जोन क्रिएट करता है और वहां पे एंट्री करवाता है, तो वहां पे स्टॉप लॉस हिट हो रहा है ज्यादा बार। तो जो हमारा एंट्री होगा ना वो 9:30 के बाद होगा। इससे क्या होता है कि स्टार्टिंग का 10-15 मिनट में जो वॉलेटिलिटी और अप्स एंड डाउन होता है ना उससे हम बचेंगे तो हमारी एक्यूरेसी बढ़ जाती है। इसको मैंने बैक टेस्ट कर लिया तभी मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि 9:30 से ही हमारा एंट्री होगा, ठीक है। और एग्जिट सेशन जो होगा ना वो 3:15 से लेकर 3:30 तक हो जाएगा, करेक्ट। उसके बाद जो हमारा यहाँ पे फिब का साइज है, मिनिमम फिब का साइज मतलब 200 पॉइंट अगर मैंने यहाँ पे लिखा है, इसका मतलब होता है कि नीचे से 200 पॉइंट ऊपर मार्केट गया है, ये हाई बनाया, अब यहाँ से 100 पॉइंट गिरेगा या 120 पॉइंट गिरेगा तो ये गोल्डन जोन के अंदर एंटर करेगा, फिर यहाँ से ऑटोमेटिक ट्रेड बाई हो जाएगा। ये इस तरीके का डिजाइन किया गया है। अगर मैं यहाँ से फिब का साइज 300 पॉइंट कर दूं तो मार्केट को फिर 300 पॉइंट ऊपर जाना पड़ेगा, 150 या 160 पॉइंट मार्केट नीचे गिरेगा, यहाँ पे गोल्डन जोन बनेगा, फिर यहाँ से ये ट्रेड बाई होगा।
अच्छा, सेम सर पुट के साइड में वही होगा, अगर मार्केट नीचे रहा है तो फिर वैसे भी 200 पॉइंट्स पुट में भी वही लगेगा,
ये बिल्कुल, अगर हम मान लो पुट का ट्रेड करते तो मार्केट पहले 200 पॉइंट नीचे की तरफ गिरना चाहिए, फिर 100 120 पॉइंट मार्केट ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे गोल्डन जोन बनेगा और यहाँ से मार्केट फिर अगेन रिवर्स होगा, तो यहाँ पे हमारे डीमैट अकाउंट में ऑटोमेटिक ट्रेड लग जाएगा पुट का।
पुट का बाई के लिए पुट का लग जाएगा,
यस, बाई के लिए पुट का लग, सेल के लिए पुट का लग जाएगा, बाई के लिए कॉल का लग जाएगा।
कॉल का लग जाएगा, ठीक है।
ठीक है, अभी आप देखोगे तो लास्ट फ्राइडे के दिन जो यहाँ पे हमारा ट्रेड बना था, वो जो सेल का बना था वो पुट में ही बना था ना, ये वाला ऑटोमेटिक इसने 200 पॉइंट यहाँ से मार्केट गिरा, 100-150 पॉइंट गिरा, सेलिंग का सिग्नल दिया, यहाँ से फॉल कर गया। अब यहाँ पे देखोगे तो ये 200 पॉइंट मार्केट गिरा, थोड़ा सा मार्केट रिट्रेस लिया, यहाँ पे गोल्डन जोन बना, यहाँ से मार्केट फॉल कर गया।
हाँ, नीचे से ऊपर गया फिर ऊपर से नीचे आ गया।
हाँ, तो ये इस तरीके से काम करेगा। और जैसे यहाँ पे बाई एंड सेल का सिग्नल दिखा रहा है ना, ये हमारे डीमैट अकाउंट में ऑटोमेटिक ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है एग्जैक्टली रियल टाइम पे। और मेरे को बस यही चाहिए था, प्रॉफिट हो लॉस हो इससे मेरे को 1% मतलब नहीं था। मेरा इंटेंशन बस ये था कि एटलीस्ट जो सिग्नल दे रहा वो सिग्नल सही जगह देना चाहिए, पहली चीज़ गोल्डन जोन में ही देना चाहिए। उसको मैंने पहले 1 वीक टेस्ट किया कि वो जो सिग्नल दे रहा वो गोल्डन जोन में दे रहा है या नहीं दे रहा, वो परफेक्ट हुआ। आफ्टर that उसके हिसाब से डीमेट में एग्जीक्यूशन हो रहा है या नहीं हो रहा, मैंने वो चेक किया। जब वो सारी चीज़ों से मैं सेटिस्फाइड हो गया तब मैं आप लोगों को ये चीज़ें बताना स्टार्ट किया। ठीक है, तो
सही है, दोनों बिल्कुल दोनों साइड में सर वैसे ही करेगा एग्जीक्यूट, चाहे वो पुट का हो या कॉल का हो।
यस, कॉल में भी वैसा ही करेगा, पुट में भी वैसा ही करेगा।
पुट में सेल करेगा, कॉल में बाई करेगा।
सर इनकेस अगर कोई जैसे ट्रेड लगा है, एल्गो में लगा हुआ है और उसमें कोई मैनुअली इंटरफेयर करता है, जैसे मान लीजिए मैनुअली कोई पोजीशन काटना चाहता है, तो उससे कुछ सेटिंग वेटिंग में तो दिक्कत नहीं आएगी?
नहीं, उससे सेटिंग वगैरह में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब मान लो कि आपने पोजीशन खरीद लिया, टारगेट है 400 का, प्रीमियम का टारगेट है 480 पॉइंट जो भी हमने सेट कर रखा है, लेकिन वो अभी 460 पे चल रहा है। अब आपको लगता है नहीं ये 480 तक नहीं जाएगा, मैं इसको मैनुअली काटना चाहता हूँ, तो आप वहाँ पे मैनुअली काट दोगे, सेटिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे प्रीमियम का प्राइस 480 पे जाएगा तो उस पोजीशन को वो सेल करेगा, क्योंकि उसका टारगेट उस पोजीशन पे लगा हुआ था। जब वो सेल करेगा तो एक बार ट्राई करेगा, अच्छा पोजीशन तो है ही नहीं, तो रिजेक्ट हो जाएगा। फिर एक बार ट्राई करेगा, पोजीशन तो है ही नहीं, रिजेक्ट हो जाएगा, तो फिर वहां से वो सिस्टम ऑफ, मतलब आपका ट्रेड वो समझ जाएगा सिस्टम कि आपने ऑलरेडी पहले मैनुअली काट दिया, आपके पोर्टफोलियो में ये ट्रेड है ही नहीं जिसको एग्जिट करे, तो वो सिर्फ 2 बार ही ट्राई करेगा सेल करने का, क्योंकि सिस्टम को पता है ना कि वो 400 रुपये पे बाई किया था, तो 480 पे वो एक बार तो ट्राई करेगा ना बेचने का, क्योंकि वो हमने सिस्टम को बता रखा है। और जब आपने मैनुअली बेच दिया तो वो सिस्टम को पता नहीं चला है कि आपने उसको मैनुअली बेच दिया है। इसका रियल एग्जाम्पल भी मैंने किया, रियल एक्सपीरियंस भी मैंने किया इसको। मैंने किया वो प्रीमियम बाई हो गया, उसको मैंने मैनुअली बेच दिया, और जैसे वो उस टारगेट को हिट किया तो वहां पे वो उसको एग्जिट कर रहा था, तो 2 बार अब वो सेल करेगा ना, क्योंकि पोजीशन तो है ही नहीं, तो वो सेलिंग में चला जाएगा, और जब वो सेलिंग में जाएगा तो रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि पोजीशन तो है ही नहीं आपके पास।
ठीक है सर,
यस। और बाकी
इसमें जो टारगेट के लिए जा रहे हैं, अगर वो टारगेट अचीव नहीं भी करता तो ट्रेलिंग का भी कुछ है ऐसा सीन बीच में?
सर
हाँ, ट्रेलिंग का भी है, वो भी हम सेट कर सकते हैं और वो मैंने सेट भी किया है। मतलब मान लो कि अगर हमने 400 रुपये पे बाई किया और इसका टारगेट है हमारा 500 रुपये, लेकिन अगर ये प्रीमियम का प्राइस 450 चला गया तो जो हमारा स्टॉप लॉस पहले 360 का था वो अब कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाए, ठीक है। अब वो 350 से 380 चला गया तो अब हमारा stop loss cost to cost से हटके 450 पे आ जाए। तो इस तरीके से हम स्टॉप लॉस को भी ट्रेल कर सकते हैं, ये भी पॉसिबल है।
ये सेटिंग ज़्यादा अच्छी है सर।
यस,
मान लीजिए सर, ये टारगेट जो है अगर वो हिट हो गया और वो टारगेट और ऊपर चला जा रहा है, तब इन केस।
मतलब जैसे स्टॉप लॉस जंप हो गया या टारगेट जंप हो गया, उस केस में कैसे करेंगे सर?
अगर हमारा टारगेट अचीव हो जाएगा तो हम मेरा पोजीशन वहाँ पे ऑटोमेटिकली एग्जिट हो जाएगा। और अगर मान लो हमने स्टॉप लॉस का ट्रेलिंग लगा रखा तो वो मैक्सिमम टारगेट तक ही रह सकता है, टारगेट अचीव पोजीशन कट। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि नहीं टारगेट के बाद भी हमारा वो क्या करे ना ऊपर की तरफ ट्रेल करता रहे, तो वहां पे फिर हमारे को टारगेट उस लेवल के हिसाब से रखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या आ रही है ना कि मैक्सिमम मार्केट जो है ना मैक्सिमम टाइम जो 50-60 पॉइंट का मूव देता है उसके बाद मार्केट थोड़ा सा रिट्रेस लेता है, क्योंकि मार्केट का ये नेचर है। तो जब हमने इस सेटिंग को किया तो वहाँ पे हमारे को उतना बेटर रिजल्ट नहीं मिला। मैक्सिमम टाइम मार्केट क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। एक डायरेक्शनल मूव बहुत कम डेज होता है, मतलब 2-3 महीने में 1-2 दिन ऐसा आएगा कि एक डायरेक्शनल मूव देता रहेगा ऊपर की तरफ, नहीं तो बाकी में क्या होता है मार्केट में impulse retracement impulse retracement consistency चलता रहता है। तो यहाँ पे बेटर है कि टारगेट पे एग्जिट हो जाए, फिर अगर नया ट्रेड बने तो वो हमारा न्यू ट्रेड एग्जीक्यूट हो सिस्टम में, ठीक है।
मान लीजिए जैसे हमने स्टॉप लॉस डाला, 360 का स्टॉप लॉस डाला, अगर वो जंप कर जाता है फिर उस केस में हम कैसे मालूम होगा, क्योंकि मैनुअली तो हम देख नहीं रहे उसको।
अगर आपने 400 पे बाई किया, 360 का आपने स्टॉप लॉस डाल रखा है और मार्केट नीचे आ जाता है, 360 को जैसे प्रीमियम टच करेगा हमारा पोजीशन ऑटोमेटिक वहां पे एग्जिट हो जाएगा सिस्टम से, वो रहेगा ही नहीं।
जी। नहीं, मान लीजिए अगर उसमें एल्गो वाला जो है वो किसी वजह से काम नहीं कर रहा है या उसका जो है 360 पर बायर ही नहीं है, बायर ही 340 पर था, स्टॉप लॉस जंप हो गया हमारा।
बॉस हम इसको बैंक नहीं, हम इसको banknifty में लगा रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जो है ना banknifty में होता है और एकदम एक छोटे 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 टिक प्राइस पे बाई एंड सेल और बायर सेलर बैठे होते हैं। तो ऐसा तो मैंने अभी तक देखा नहीं कि वो उस प्राइस पे अगर गया। ये सब चीज़ें प्रॉब्लम आती है स्टॉक्स में जहाँ पे कोई बायर ही नहीं होता है, अगर कोई जिसमें वॉल्यूम नहीं है, वैसे स्टॉक्स में अगर आप ऑप्शन ट्रेड करते हो तो वहाँ पे दिक्कत आती है बेचने और खरीदने में। लेकिन हम सबसे ज़्यादा वॉल्यूम वाले पूरे स्टॉक मार्केट में जितने भी लोग ऑप्शन ट्रेडर है ना, ऑप्शन बायर या सेलर हो, वो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जो है ना banknifty में आता है, इससे ज़्यादा वॉल्यूम किसी में भी नहीं है। तो अगर हम सबसे ज़्यादा उसी को टारगेट करके ट्रेड कर रहे हैं तो यहाँ पे ऐसी दिक्कत नहीं आएगी कि अगर हमने 360 का एसएल डाला, एक दो पॉइंट का स्लिपेज आएगा, जो कि मैंने एक्सपीरियंस करा है। अगर मैंने 460 का लगाया है तो वो हो सकता है कि 458, 455 या हो सकता है कि 462 या 463 पे एग्जिट होगा। एक दो पॉइंट का स्लिपेज आएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि वो 460 पे बिकेगा ही नहीं और प्रीमियम जो हमारा 400 पे आ जाएगा और कैपिटल जीरो हो जाएगा। तब तो फिर मैनुअली और हमारे algo में कोई डिफरेंस ही नहीं है, ये डायरेक्ट उस पोजीशन पे काट देगा। और अगर हमारा टारगेट है मान लो 80 पॉइंट का, मार्केट ने 80 पॉइंट रीच कर दिया, तो एग्जैक्ट वो 80 पे नहीं काटेगा, हो सकता है 82 पे काटे, 83 पे काटे या 78, 79, एक दो पॉइंट का स्लिपेज आएगा बस, इससे ज़्यादा नहीं आएगा।
मतलब अगर running candle one way move कर रही है और बिल्कुल रॉकेट के तरह जा रही है ऊपर, तो ये हो सकता है कि मतलब हमें टारगेट तो थोड़ा सा बड़ा 2-4 पॉइंट ज्यादा मिल जाए।
हाँ, ये क्योंकि ये मार्केट प्राइस पे बाई एंड सेल होगा, तो जब ये मार्केट प्राइस पे बाई एंड सेल होगा ना तो एक दो पॉइंट का स्लिपेज आएगा ही आएगा 100%। क्रिस जी पूछ रहे हैं स्विंग के लिए भी तो होगा ना यूज? बिल्कुल, ये स्विंग के लिए भी यूज हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको वहाँ पे टाइम फ्रेम रखना पड़ेगा आवरली, क्योंकि आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो, और वहाँ पे आपको फिर रेंज भी चेंज करना पड़ेगा फिब का, क्योंकि banknifty में हमने 200 पॉइंट का रेंज डाला है। अगर आप banknifty में या फ्यूचर को में करना चाहते हो तो आपको फिर रेंज थोड़ा बड़ा रखना पड़ेगा। अगर आप स्टॉक में कर रहे हो तो आपको स्टॉक का रेंज पता होना चाहिए कि उसका डेली मूविंग क्या होता है, हाई एंड लो, उसका रेंज अगर आपको पता है तो वहाँ पे भी ये परफेक्टली काम कर सकता है। ठीक है, इसके अलावा और कोई डाउट?
लॉस सर ये केवल हमारे ख्याल से स्टॉप लॉस का ही होगा बस, इससे अधिक नहीं होना है।
यस, लॉस सिर्फ स्टॉप लॉस का होगा।
ठीक है, अगर लॉस कंट्रोल में है तो प्रॉफिट होना ही होना है।
बिल्कुल। अब यहाँ पे इसको बनाने का बस रीज़न यही है ना कि हमारा लॉस जो है ना वो कंट्रोल हो जाए। जब हमारा लॉस कंट्रोल हो जाएगा तो उसके अलावा दूसरा चीज़ हमारा सिर्फ प्रॉफिट ही बचता है, इसके अलावा कुछ बचता नहीं है, दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है ना, या तो लॉस या तो प्रॉफिट। ठीक है,
नहीं, ये मेरी जो
इसमें आपने जो बैक टेस्ट किया उसमें विनिंग प्रोबेबिलिटी कितनी रही है सर इस बार?
चलो मैं उसको आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ, प्लीज़ म्यूट कर लीजिए बाकी सारे लोग। मैं आपको दिखाता हूँ इसकी जो स्ट्रेटेजी है उसके हिसाब से इसका क्या रिजल्ट है। ठीक है, एक बार मैं सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पे आप सारी डिटेल्स अपने हिसाब से डालकर सेट कर सकते हो कि एग्जैक्टली आपको कितने बजे से लेकर कितने बजे से ट्रेड चाहिए। मैं यहाँ पे डाला 9:30 से लेकर 3 बजे ट्रेड चाहिए और मेरे को जो यहाँ से एग्जिट सेशन चाहिए ना वो 3:15 से 3:30 तक एग्जिट हो जाना चाहिए। हम टारगेट भी यूज़ करेंगे, हम स्टॉप लॉस भी यूज़ करेंगे और हमारा जो स्पॉट के हिसाब से टारगेट होगा वो 100 पॉइंट का होगा और स्पॉट के हिसाब से जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो 50 पॉइंट का होगा। और इसको मैं चेक करना चाहता हूँ सिर्फ अप्रैल महीने का कि क्या रिजल्ट है, तो मैं ये क्या करूँगा, यहाँ पे अप्रैल सेलेक्ट करूँगा। अप्रैल 1 अप्रैल मैंने सेलेक्ट किया और 2030 यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं इसको क्या करता हूँ कम कर देता हूँ, मतलब 2024 पे ले आता हूँ एक बार, 2029, 27, 26, 25। और अभी अप्रैल चल रहा है ना, अप्रैल सेलेक्ट कर लेता हूँ, 30 अप्रैल, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने जो रिजल्ट दिखाया है वो सिर्फ एक महीने का आपको दिखा रहा हूँ, और मिनिमम फिब का रेंज जो होगा वो 200 पॉइंट का होगा, 50-60 का लेवल यहाँ पे हमने ऑलरेडी सेट कर दिया। अब हम प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, इनिशियल कैपिटल मान लेते हैं हमारे पास 20,000 रुपये हैं, तो मैं यहाँ पे 20,000 रुपये डाल देता हूँ और ऑर्डर साइज में डाल देता हूँ 15। 15 मीन्स हमारा जो banknifty का लॉट साइज है वो 15 है, तो 15 डालेंगे। अब उस हिसाब से हमारे को यहाँ पे रिजल्ट दिखाएगा कि हमारा टोटल नेट प्रॉफिट कितना है, टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स कितने हैं, एक्यूरेसी कितनी है, आरआर कितना है, मैक्सिमम ड्रॉडाउन कितना गया है। अब ये लॉजिक इतना परफेक्ट है, इस वजह से जो हमारा नेट प्रॉफिट है ना पूरे अप्रैल महीने का 96%, जो कि 19,288 रुपये आ रहा है, और टोटल नंबर ऑफ ट्रेड जो है वो 61 रुपीज़ आए हैं, एक्यूरेसी 47%, पर आरआर देखो कितना ज़्यादा है, 1:9 का आरआर है, और मैक्सिमम ड्रॉडाउन हमारा कितना गया 39 रुपये, मतलब अप्रोक्स मानो 4,000 रुपये। अब यहाँ पे जो आपको रिजल्ट दिख रहे हैं एग्जैक्टली यही आपके डीमैट अकाउंट में नहीं दिखेंगे, मैं आपको ये चीज़ पहले क्लियर करता हूँ क्यों। इसके पीछे रीजन है कि ये 100 पॉइंट के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा है। अब यहाँ पे जो हमने सेटिंग डाला था वो कितना डाला था, 100 पॉइंट का सेटिंग डाला था, तो 100 पॉइंट के हिसाब से ये कैलकुलेट कर रहा है। बट आपको समझ में आना चाहिए कि अगर स्पॉट का प्राइस 100 पॉइंट मूव कर रहा है तो प्रीमियम 100 पॉइंट मूव नहीं करेगा, वो हमारा 60 से 65 पॉइंट मूव करेगा। तो हम यहाँ पे प्रीमियम को क्या करेंगे, डायरेक्टली 60 पे लाएंगे, क्योंकि हमारा जो प्रीमियम होगा, प्रीमियम की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना, प्रीमियम जो होगा वो 60 पॉइंट ही मूव करेगा, और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा ये एज it is same रहेगा, इसमें हम कोई डिफरेंस नहीं करेंगे। अब जो हमारा यहाँ पे नेट प्रॉफिट आएगा वो हमारा रियल प्रॉफिट होगा, और ये हमारे डीमैट अकाउंट में दिख सकता है अगर हम इसको पूरे महीने कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करेंगे तो। अब यहाँ पे आपका जो प्रॉफिट है वो सिर्फ 8400 रुपीज़ होगा पूरे महीने में, अगर आप एक लॉट में ट्रेड कर रहे हो तो। 8400 रुपीज़ अगर आप एक लॉट में भी ट्रेड कर रहे हो तो ये कोई ख़राब नहीं है, बहुत बेटर, मतलब बेस्ट से भी बेस्ट है। एक्यूरेसी 50%, RR 1:4 का, और मैक्सिमम ड्रॉडाउन हमारा 4000 गया। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके अकाउंट में 15,000 रुपये है तो 4,000 अगर चले भी जाएंगे तो फिर भी आपके अकाउंट में 11,000 रुपये बचेगा। तो ये पैसे से हमारा अगला ट्रेड होना चाहिए, इतना आपके अकाउंट में पैसा होना चाहिए। अगर आपके अकाउंट में 5,000 रुपये ही है तो आपका 4,000 अगर चला ही गया तो बचा कितना, 1,000 रुपये। तो क्या लगता है कि 4,000 जाने के बाद 1,000 से हमारा नेक्स्ट ट्रेड हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो हमारे अकाउंट में बस इतना अमाउंट रखना है कि अगर मैक्सिमम ड्रॉडाउन हो जाए तो उसके बाद हमारे अकाउंट में इतने पैसे बच जाए कि हमारा यहाँ पे अगला ट्रेड मार्केट एग्जीक्यूट कर पाए। तो अगर हम एक लॉट में पूरे अप्रैल महीने में इसको लगाएंगे तो 8400 रुपीज़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट आ रहा है, और आरआर क्या आ रहा है, 1:4 का आ रहा है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ ट्रेड 61। अब यहाँ पे सारे लिस्ट ऑफ ट्रेड्स मिल जाएंगे कि कितने रुपए सेल हुआ, कितने बजे टारगेट आया, ये सारे ट्रेड्स आपको यहाँ पे दिखेंगे। अब आप क्या कर सकते हो पता है, ये सारे ट्रेड्स का इस हिसाब से क्या कर सकते हो, चार्ट देख सकते हो कि अगर मार्केट ने यहाँ पे सेल का सिग्नल दिया है, उसके बाद इसने टारगेट हिट किया, तो क्या ये ट्रेड हमारे यहाँ पे दिख रहा है या नहीं दिख रहा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखेगी। 2:15 पे हमारा यहाँ पे एंट्री बना, देखो आप नीचे यहाँ पे टाइम देखो, 2:15 पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे नीचे देखना फ्राइडे 24 अप्रैल 2:15 पे इस सेल के सिग्नल, नीचे टाइम देखो, ठीक है। उसके बाद टारगेट कितने पे आया, ये 2:24 पे, तो 2:24 का कैंडल यही है। यहाँ से मार्केट तो 100 पॉइंट मूव करा, वो 200-300 पॉइंट मूव करा, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन हमने यहाँ पे सिर्फ 60 पॉइंट डाला है क्योंकि हम प्रीमियम के हिसाब से अभी सोच रहे हैं, ना कि स्पॉट के हिसाब से सोच रहे हैं। अगर हम स्पॉट के हिसाब से सोचें तो स्पॉट 100 पॉइंट तो ईजिली मूव करेगा ना, गोल्डन जोन से रिवर्स होगा। और जब स्पॉट 100 पॉइंट मूव करेगा और जो हम 200 पॉइंट इन the money का कॉल और पुट खरीद रहे हैं, तो वहां पे हमारा क्या होगा, 60-65 पॉइंट तो बढ़ेगा नहीं, क्योंकि उसका डेल्टा का वैल्यू 0.6 0.7 होता है। तो 100 पॉइंट भी अगर प्रीमियम मिले तो डायरेक्ट 19,000 का प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर हम सिर्फ 60 पॉइंट लेके चले प्रीमियम के प्राइस में, ना कि स्पॉट के प्राइस में, तो हम स्टिल 8-9 हज़ार के प्रॉफिट में रहेंगे at the end of the month. अब इसकी 100% कोई गारंटी नहीं ले सकता, बट एग्जीक्यूशन की मैं गारंटी ले सकता हूँ कि यहाँ पे जो एग्जीक्यूशन है ना वो परफेक्ट होगा, और जब हमारा एग्जीक्यूशन परफेक्ट होगा तो हमारा profit at the end of the month कुछ ना कुछ हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसके साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी। अब हमारे को सेल का सिग्नल दिया है, मार्केट स्टॉप लॉस हिट कर रहा है, अब आपने सिस्टम से स्टॉप लॉस को हटा दिया, या अगर मान लो टारगेट हिट कर दिया, वो पोजीशन काट रहा, टारगेट तक जा सकता है हमें पता है, लेकिन आपने उसको पहले ही काट दिया, तो वहां पे फिर दिक्कत आएगी कि आपको यहाँ पे जो रिजल्ट दिख रहा है वो रिजल्ट आपके डीमेट में नहीं दिखेगा। तो ये इस तरीके से हम आपको बैक टेस्ट करके भी दिखा सकते हैं। अब जो भी लोगों ने इसको लिया, मैंने उनको ये दोनों चीज़ दिया कि आप यहाँ पे बैक टेस्ट भी करो भाई, बैक टेस्ट का पूरा रिपोर्ट देखो, रिजल्ट देखो, आपको समझ में आ रहा है, then आप क्या करो, इसको एग्जीक्यूट करो रियल मार्केट में। इस तरीके से ये काम करेगा। अभी क्लियर हुआ क्या जिनका ये क्वेश्चन था?
जी सर जी।
यस। इसके अलावा कहने का,
सर एक चीज और पूछना चाहूंगा, इसको कौन से किस ब्रोकर के साथ आप करेंगे?
देखिए वैसे तो इसको आप किसी भी ब्रोकर के साथ कर सकते हो सिर्फ धन को छोड़कर, बट यहाँ पे जब मैं इसको ब्रिज के थ्रू कनेक्ट करता हूँ ना, तो वहाँ पे बस दिक्कत ये आती है ना कि जैसे कि मैंने एंजल वन को ट्राई किया, एंजल वन में वो ऑर्डर ही नहीं जा रहा, पहली दिक्कत उसके साथ हो गई, तो फिर मैंने एंजल वन को बंद कर दिया। उसके साथ मैंने एक और ब्रोकर को, ग्रो को मैंने किया था, I think grow में भी दिक्कत आ रही, API की का टेंशन होता है। बट यहाँ पे अगर आप इसको यूज़ करोगे तो मैं आपको एलिस ब्लू रिकमेंड करूंगा। वो इसलिए रिकमेंड करूंगा क्योंकि एलिस ब्लू का जो API की है ना वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, मतलब उसके लिए आपको कोई पैसे नहीं लगेंगे। बाकी जो स्टॉक ब्रोकर जैसे ज़ेरोधा है, अपस्टॉक है, ये लोग 2-2 हज़ार रुपये लेते हैं पर महीने सिर्फ API की का, ठीक है। तो हमारे को क्या करना, ऑटोमेटिक ट्रेड करना है ना, तो एलिस ब्लू बेस्ट है। जो भी लोग इनको इसको लिए उनको मैंने अपना लिंक दिया, उनसे वो अकाउंट ओपन कराए और एलिस ब्लू का अकाउंट मैंने उनका इसमें ऐड किया है। तो आप भी अगर इसको लोगे तो आपको बस मेरे लिंक से एलिस ब्लू में अकाउंट ओपन करना है और आप जैसे ले लोगे फिर मैं आपके एलिस ब्लू के अकाउंट को ट्रेडिंग व्यू से और जो इसका ब्रिज है उससे कनेक्ट कर दूंगा और जो भी सिग्नल आएगी वो डायरेक्टली आपके डीमैट अकाउंट में ऑटोमेटिक बाई होगी और सेल होगी। बस आपको अपने डीमैट अकाउंट में फंड उतना रखना है। अगर आपको एक लॉट में ट्रेड करना है तो मिनिमम 10 से 12-15 हज़ार रुपये होने चाहिए कि एक लॉट का ट्रेड बाई एंड सेल होता रहे, और 3-4 हज़ार का जो ड्रॉ डाउन है उसके बाद भी हमारा अगला 10 से 11 हज़ार या 8-9 हज़ार बचे रहने चाहिए कि एक लॉट तो हमारा एटलीस्ट बाई हो जाए, क्योंकि banknifty का 200 पॉइंट 300 पॉइंट पर अगर इन the money लेते हैं ना तो 7-8 हज़ार के अंडर में वो हो जाएगा, ठीक है।
एलिस ब्लू में ऑलरेडी मेरा है तो उसमें कर देंगे आप?
कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ हाँ बिल्कुल कर दूंगा ना, कोई अगर आपका पहले से है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिनका नहीं है अगर वो मेरे लिंक से बनाएंगे तो उससे मुझे भी थोड़ा सा बेनिफिट होगा, आपको पता ही होगा ये सब चीज़ें तो।
जी जी जी।
यस,
सर जो अपस्टॉक है उसके साथ भी हो जाएगा, क्योंकि अपस्टॉक ने अभी जो है अगस्त तक तो ब्रोकरेज भी फ्री किया हुआ है कि इसके एपीआई के थ्रू अगर आप कोई करेंगे ट्रेडिंग करेंगे तो उसकी ब्रोकरेज भी फ्री है।
मैं ट्राई कर सकता हूँ, मैं आपको लाइव गूगल मीट पे लेके आपके सामने सारी चीज़ें कनेक्ट करके ट्राई कर दूंगा। अगर ऑर्डर एग्जीक्यूशन सही से हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, आप उसके साथ भी इसको कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन अगर नहीं हुआ बाई चांस, then हम एलिस ब्लू को रिकमेंड करेंगे। लेकिन अगर अपस्टॉक के साथ हो गया, एपीआई के वो दे रहे हैं और परफेक्ट ऑर्डर एग्जीक्यूट हो रहा है रियल टाइम पे, then go from Upstox ना।
क्योंकि ये कि चलो अगस्त तक ये थोड़ा सा बेनिफिट हमें मिल जाएगा कि अभी जैसे मई स्टार्ट हो रहा है, मई जून जुलाई अगस्त 4 महीने हैं, एटलीस्ट हमारी ब्रोकरेज ही उतना बच जाएगा कि जितना हमारी उसमें खर्चा बाकी आएगा तो सेव हो जाएगा वो।
हाँ हाँ बिल्कुल ना, आप अपस्टॉक को भी करो, आप किसी भी स्टॉक ब्रोकर को करो, मैं किसी को भी ऐड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट दिक्कत ये आती है कि उसमें ऑर्डर एग्जीक्यूशन सही होना चाहिए, क्योंकि अगर ऑर्डर एग्जीक्यूशन गलत होगा ना तो फिर हमारा पूरा सिस्टम बिगाड़।
फायदा नहीं ना, वो तो सेविंग नहीं होगा, उल्टा नुकसान होगा वो।
करेक्ट, बस इस वजह से मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ। और मैंने यूज़ किया सारे ब्रोकर को, सबसे बेस्ट मुझे एलिस ब्लू लगा, इस वजह से फिर मैंने एलिस ब्लू ही सबको बताया और उसमें अकाउंट ओपन करने के बाद मैंने उनको ऐड किया। अभी जो मैंने लास्ट डे आपको प्रॉफिट वगैरह जो भेजा था ना, वो एलिस ब्लू का ही था, तो उसमें बहुत परफेक्ट स्मूथली एग्जीक्यूशन हो रहा था।
ओके
यस।
वैसे सर आप इसमें ज़ीरोधा में ज़्यादा करते हैं, तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि एलिस ब्लू में इसका रिजल्ट ठीक आया, ज़्यादा अच्छा लगा आपको या इक्वली लगा दोनों?
नहीं, ज़ीरोधा में मेरे को तो मैनुअली ट्रेड में करता था ना ज़ीरोधा में, बट वहाँ पे दिक्कत यह है कि वो एपीआई के लिए पर मंथ 2000 रुपये लेंगे। तो अगर ये चीज़ मैं बोलूँ इंडिविजुअल क्लाइंट को, अब देखो ये algo मैं फ्री ऑफ कॉस्ट तो दूंगा नहीं, आपको भी पता है मैं पैसे लेके दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे दिक्कत ये आएगी कि आप मुझे भी पैसे दोगे, आप 2000 रुपये अपस्टॉक को भी पे करोगे, आप ब्रिज का भी पैसा दोगे, तो आपके पॉकेट से ही बहुत पैसा खर्च हो जाएगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि आपका बहुत कम खर्च हो और आपको बेटर रिजल्ट मिले। तो आपने मुझे दिया तो अब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती कि आपको ऐसा चीज़ें रिकमेंड करूं जिससे आपका थोड़ा सा सेविंग हो। और ब्रोकरेज जो है एलिस ब्लू में वो सिर्फ 15 रुपीज़ पर ट्रेड है, बाकी तो ज़ीरोधा वगैरह तो 20 रुपये ले रहे हैं, एलिस ब्लू 15 रुपीज़ ही ले रहा है, तो बेटर है ना, हमारा 10 रुपये पर ट्रेड बचेगा।
सर ब्रिज के कितने एक्सपेंस, ब्रिज जो है उसके कितने चार्जेस हैं?
जो भी ब्रो इसको ले रहे हैं ना algo, मैं उनका ब्रिज के लिए कॉस्ट ही नहीं ले रहा हूँ, ब्रिज में उनका फ्री ऑफ कॉस्ट करवा दूंगा।
ओके
यस,
नहीं, वैसे कितना था सर, मतलब जानकारी के लिए।
750 rupees plus GST per account per month.
अच्छा जी।
Yes, तो अप्रॉक्स 860 के आसपास रुपीज़ वो लेते हैं, 850 860 पर मंथ लेंगे पर अकाउंट का। तो जो भी ये algo ले रहे हैं आप लोगों से, तो आज्ञा जी आपसे भी तो मैंने ब्रिज का पैसा नहीं लिया ना, सिर्फ algo का ही लिया हूँ।
नहीं नहीं, नहीं लिया।
यस, हाँ, तो ब्रिज मैं अपनी तरफ से दूंगा क्योंकि it's my responsibility ना।
सर पहले 2-3 महीनों के लिए तो कुछ ऑफर दे दीजिए।
ऑफर क्या दे दूँ इसमें मैं?
ये मैं भी कहना चाह रहा था सर, क्योंकि हम लोग शुरुआत सिंगल लॉट में करेंगे ना।
सर एक्चुअली क्या है कि आपके इतने एफर्ट्स होते हैं, आपको कभी भी पैसे के साथ तो कभी रहा ही नहीं है। आपने 2 साल से सबको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं और डेली इतने लगन के साथ करवाते हैं कि पता लगता है यार क्लास कुछ हो रही है।
नए algo में लागत भी तो आई है, ये भी तो कह रहे थे।
नहीं, लागत आई, हम लागत से मना नहीं कर रहे, आप लागत लीजिए, लेकिन ये कि 2-3 महीने के लिए वो जैसे जियो वालों ने किया ना कि थोड़ा थोड़ा पहले उसको आदत डाल दिया, उसके बाद फिर आप अपने निकालेंगे तो मतलब लागत जो है वो वहां से पूरा करें सर।
देखिए अब मैं आपको एक बहुत क्लियर एक चीज़ बताता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इसको बहुत मिनिमम कॉस्ट में भी दिया हूँ, ठीक ठाक में दिया हूँ। अब मैं आप लोगों से पैसे पता है कब लेता हूँ? अभी मैंने जिनको भी ये algo दिया हूँ उनसे मैंने एक चीज़ का कमिटमेंट दिया है। कमिटमेंट क्या दिया हूँ कि अगर आप इस algo को यूज़ कर रहे हो और at the end of the month आपको अगर 10,000 रुपये का मिनिमम प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो मैं आपसे 1 रुपये भी नहीं लूँगा at the end of the month from second month. First time तो आपका जो कॉस्ट है वो आपको बेयर करना पड़ेगा, वो आपको देना पड़ेगा, और उसका कोई ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर आपसे बात हुई तो आपको मैंने बताया भी होगा, कॉस्ट बहुत मिनिमम है, कोई भी उसको ले सकता है। अब आपने फर्स्ट मंथ लिया, आपने पूरे महीने यूज़ किया, अगर आपका प्रॉफिट 10,000 से ज़्यादा जा रहा है एक लॉट में, अब देखो अगर मैंने इसको एक लॉट में भी ट्रेड किया तो मिनिमम 10,000 रुपीज़ का प्रॉफिट होगा। अब ये चीज़ इतना कॉन्फिडेंस के साथ मैं क्यों बोल रहा हूँ पता है? क्योंकि मैं भी एक अकाउंट में क्या करूँगा, एक लॉट में पूरे महीने इस algo को रन करूँगा। अगर मेरे अकाउंट में 10,000 का प्रॉफिट हो रहा है, it means कि आपके अकाउंट में भी होगा, बाकी सब लोगों के अकाउंट में 10 का प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर आपके अकाउंट में 10 का प्रॉफिट नहीं हुआ तो मुझे भी अकाउंट में नहीं होना चाहिए, और अगर मेरे अकाउंट में भी 10 का प्रॉफिट नहीं हुआ तो फिर मैं उसको थोड़ा इंप्रूव करूँगा कि एग्जैक्टली कहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, किसको मैं थोड़ा सा ठीक करूँ कि 10 से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो अब मेरा इंटेंशन सिर्फ पैसा लेना नहीं है, मेरा इंटेंशन है कि अगर आप इसको यूज़ करो तो आपको थोड़ा सा प्रॉफिट होना चाहिए। अब आपका 10,000 से ज़्यादा होगा तभी मैं वहाँ से आपसे लूँगा, और अगर 10,000 से ज़्यादा नहीं हो रहा है तो वो पूरा का पूरा आप रखो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और ऑफर का जो रहा बात ना, तो उसमें कोई इशू नहीं है,
आपने इतना सोच रहे हैं, नहीं, आप इतना सोच रहे हैं हम सब के लिए, वही उस सबके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन इनिशियली ये होता है कि थोड़ा सा 2-3 महीने का सिर्फ समय इसलिए मांगा था कि हमें भी थोड़ा स्टैंड होने का समय मिले कि यार आज एक लॉट से कर रहे हैं, कल को 10,000 का प्रॉफिट बना तो नेक्स्ट मंथ से 2 लॉट में हम करें, तो उससे क्या होगा कि हमें नेक्स्ट मंथ तक थोड़ा और प्रिपेयर हो जाएंगे कि यार कि अब 2 लॉट से हो रहा है तो थर्ड मंथ में हमें देने में कोई दिक्कत भी नहीं होगी।
ठीक है ना। आप
मैं इस तरफ इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा था जी। बाकी आपका जो कहना है वो बिल्कुल सत्य है और बहुत अच्छी बात आपने कही है कि आपको कभी भी मैंने ये नहीं महसूस किया कि आप पैसे के लिए कभी ऐसा कर रहे हैं, लेकिन आपने जो कॉस्टिंग की है उसका भी आपका हक बनता है कि वो कॉस्टिंग तो यार हम सब अगर कमा रहे हैं तो हमारा देना भी बनता है, हम देने में मना भी नहीं कर रहे हैं सर।
बिल्कुल ठीक है, नो इशू। मैं क्या बोलता हूँ आपको, मैंने यहाँ पे अपना नंबर डाल दिया, एक बार आप मुझे कांटेक्ट कर लेना, हो जाएगा, ठीक है, no issue.
जी जी, thank you sir, thank you.
इनके अलावा और कोई कहने का कोई doubt?
Sir,
yes
hello sir, पूरा कॉस्ट क्या आएगा एक बार वो?
yes बोलिए ना।
कॉस्ट,
हेलो सर, मैं ट्रेन पे हूँ सर, कभी कभी बात कट जा रही है, मैं पूरी तरह से आपको सुन नहीं पा रहा हूँ।
हाँ कोई बात नहीं है, यहाँ पे मैंने नंबर डाल दिया है, मैंने नंबर डाल दिया, आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिए, मैं आपको कॉस्ट बता दूंगा।
ठीक है सर, मैं कॉन्टेक्ट
हाँ आप मैसेज कर दो व्हाट्सएप पे, मैं आपको बता दूंगा। क्योंकि देखो कॉस्ट वगैरह जो है ना ऐसे डायरेक्टली नहीं बताऊंगा, क्योंकि इसको मैं यूट्यूब पे भी डालूंगा, that's why.
सर मेरा एक, Sir मैं कुछ पूछना चाह रहा था
बोलिए।
कि जैसे अभी तो आपने वो ब्रिज वाला चार्ज हमसे ले लिया, लेकिन इस महीने के बाद जब अगला महीना आएगा तो ब्रिज वाला चार्ज हमें कैसे देना होगा, किसको देना होगा?
वो मैं बता दूंगा ना, don't worry. देखो सबसे पहला मैं अभी आप इसको एक महीने यूज़ करोगे तो मैं ये देखूंगा कि आपको प्रॉफिट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर आपको 10,000 का प्रॉफिट होगा तो आप 700-800 रुपये देने के लिए सोचोगे भी नहीं, I know very well.
अरे कुछ नहीं, मैं तो सोच रहा हूँ कि 15-20 दिन इसको वो सिंगल लॉट से करके देखूँ, अगर कंसिस्टेंसी आती है तो फिर मैं 20 दिन बाद ही डबल कर दूंगा क्वान्टिटी।
हाँ वही मैं भी है, पहले एक बार हम लोग इसको अच्छे से यूज़ कर लेते हैं, सारी चीज़ें परफेक्ट हो गई फिर तो अपना सिस्टम अपने हाथ में है ना, अपने कंट्रोल में है सारी चीज़ें। ठीक है, और कोई डाउट?
सर बाकी तो सर आपने सारा एक्सप्लेन कर ही दिया है, बाद में फ़ोन भी हम कर ही लेंगे। एक सर जैसे मॉर्निंग या इवनिंग के बीच में सर मार्केट अगर रेंज बाउंड या साइडवेज है तो वो सर क्या ना टारगेट हिट किया ना एसएल हिट किया, उस केस में फिर वो क्या रोल ओवर हो जाएगा नेक्स्ट डे के लिए?
नहीं, वो टाइम एग्जिट हो जाएगा, क्योंकि
वो फिर हम नेक्स्ट डे के नेक्स्ट डे लगाएंगे ही ना?
यस नेक्स्ट डे का नेक्स्ट डे, क्योंकि हमारा जो एग्जिट सेशन है ना वो 3 बजे से लेकर 3:15 के बीच में है, तो वो वहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, एग्जिट सेशन है, तो वो वहाँ पे एग्जिट हो जाएगा, क्योंकि हमने उसमें टाइम लिमिट लगा रखा है ना, that's why.
अच्छा, उस दिन क्या सर प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? थोड़ा सा रेंज बाउंड या साइडवेज में थोड़ा बहुत लॉस रहेगा अगर आईटीएम लिए तब तो सर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, अगर नहीं भी कुछ होता है तो।
एक मिनट मैम लाइन पे रुको, एक मिनट। अगर रेंज बाउंड हो भी जाता है तो कोई इशू नहीं है, या तो वो एसएल काटेगा या स्टॉप लॉस काटेगा, लेकिन अगर एग्जीक्यूशन के बाद अगर वो बीच में ही फंसा रह जाता है तो वो हम उसको फिर मैनुअली भी एग्जिट कर सकते हैं ना, क्योंकि हम तो देख रहे हैं ना मार्केट को।
अच्छा ठीक है, ठीक बीच में तो देखते ही।
सर लास्ट क्वेश्चन आपसे और पूछना चाहूँगा, ये जो एल्गो है हमें मैनुअली मतलब सुबह इसको लॉगिन करना होगा या आपके एंड से वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा?
मैम एक मीटिंग ले रहा था, एक मिनट लाइन पर रुक जाओ प्लीज़, मैं कर रहा हूँ 5 मिनट में, अभी करता हूँ। अगर आप इसको किसी और ब्रोकर के साथ कनेक्ट करना चाहते हो
नहीं नहीं नहीं, एलिस ब्लू के साथ ही करते हैं।
तो फिर कोई टेंशन नहीं है, मैं अपने साइड से कर दूंगा।
ठीक सर, ठीक, thank you.
Yes, और कोई डाउट?
सर मेरा एक बार मेरा वो आईसीआईसीआई डायरेक्ट में एक बार सर उससे पूछ लेते हैं कि वो सर क्या लेगा, की का क्या चार्ज है, तो फिर नहीं तो एलिस ब्लू में बाद में एक ओपन करते हैं, देखते हैं, है ना, एक बार
नहीं, आपने
हाँ पूछ लीजिए।
मैं उससे पूछ तो लें। हाँ वो भी क्या लेता है, सिर्फ वो की का ही लेगा ना सर चार्ज, और तो कुछ लेगा नहीं वो।
और कुछ नहीं, और ऑर्डर और एग्जीक्यूशन रियल टाइम पे होना चाहिए।
अच्छा ठीक है, एक बार पूछ भी लेंगे जाके डायरेक्ट कॉम ऑफिस में एक बार पटना में ही जाके जरा पूछ लेता हूँ कंफर्म, तो अच्छा से बता देगा कोई बंदा सही से।
ठीक है, ओके ठीक है। हाँ जी बताइए।
नहीं, ये तो सर मेरा क्वेश्चन ये था कि जैसे आपसे जो मेरी बात हुई थी, आपने कहा था कि डेली सुबह मार्केट ओपन होने से पहले आपको लॉग इन करना होता है।
नहीं नहीं, आपने एलिस ब्लू से कनेक्ट किया है ना अंकित जी, तो आपका सिर्फ वन टाइम प्रोसेस मैं करूंगा।
जी जी।
वन टाइम प्रोसेस के बाद सेकंड डे से फिर आपका कुछ भी नहीं लगेगा। बाई चांस कभी अगर मान लो वो लॉग आउट हो जाता है तो एक OTP के लिए मैं आपको कॉल करूंगा या एक दिन पहले ही पूछ लूंगा। बाकी नेक्स्ट डे से फिर आपने एक फर्स्ट डे कर दिया ना, सेकंड डे से वो सारी चीज़ें ऑटोमेटिक होगी। मैं अपने साइड से वो सारी चीज़ें कर सकता हूँ।
तो मतलब मुझे कुछ नहीं करना, पूरे महीने कुछ नहीं करना, ना लॉग इन ना लॉग आउट।
कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना आपको। आप शाम में अपना डीमेट खोल के देख लेना, लॉस प्रॉफिट आपको वहाँ पे दिख जाएगा।
सर आप किस समय फ्री होंगे जब मेरा आप सेटअप कर देंगे आज?
तो सर ये मीटिंग एंड हो।
अगर मैं आपको देता हूँ, अपना सिस्टम देता हूँ।
आज ही कर दूंगा, आप मैसेज कर दो मुझे व्हाट्सएप पे, नंबर डाल दिया हूँ चैट बॉक्स में।
ठीक सर, ठीक।
Any doubt?
नहीं, फिलहाल तो कुछ नहीं है, कोई दिक्कत होगी आप हैं ही सर।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। ओके गाइज, और कोई डाउट है तो प्लीज़ पूछ लीजिए, नहीं तो फिर आज के सेशन को फिर हम।